हेलो फ्रेंड्स, welcome again. आज हम पढ़ेंगे हमारे जो बचे हुए क्वेश्चन हैं हमारे इंग्लिश लिटरेचर के। हंड्रेड के आसपास हमने एक वीडियो में पूरा कर लिया था, ये पार्ट नंबर टू रहेगा। इसमें जो भी आपके बचे हुए इंडियन लिटरेचर के जो हमारे सेकंड ग्रेड में जितने भी राइटर लगे हुए हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप स्किप मत करना और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो करते हैं शुरू। Nationalism, creative unity and the religion on of man belong to, ये वर्क हैं नेशनलिज्म और उसके बाद में है हमारा creative unity, the religion of man. Nationalism, creative unity, the religion of man belong to. ये देखो नाम से सुन के ऐसे लगता है जैसे पैट्रियोटिक टाइप के वर्क लगते हैं हमें, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर के वर्क है। नेशनलिज्म राष्ट्रीयता से रिलेटेड है, द रिलीजन ऑफ मैन और क्रिएटिव यूनिटी, तो ये सब किसके वर्क है? ये रविंद्रनाथ टैगोर के वर्क है। Other well known prose work of R R N Tagore, personality इन्हीं का वर्क है, लेक्चरर इन्हीं का वर्क है, एड्रेस इन्हीं का वर्क है। छोटे छोटे नाम है, पर्सनैलिटी, लेक्चर्स, एड्रेस, लेक्चरर बोल दिया मैंने, सॉरी, लेक्चर्स, एड्रेस, पर्सनैलिटी, ये हो गई, नेशनलिज्म हो गया, क्रिएटिव यूनिटी हो गया, द रिलीजन ऑफ मैन हो गया, ये सारे के सारे वर्क है रविंद्रनाथ टैगोर से रिलेटेड है। उसके बाद में है which of the following is the autobiography of R K Narayan. R K Narayan की जो ऑटोबायोग्राफी है वो क्या है? तो आर के नारायण की ऑटोबायोग्राफी की अगर हम बात के करें तो ये क्या है? माई डेज है, लेकिन इसमें ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट के बारे में बताया है। माई डेटलेस जो डायरी है वो इनका कलेक्शन ऑफ ऑटोबायोग्राफिकल एसे है। कलेक्शन ऑफ ऑटोबायोग्राफिकल, इसमें ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट दे रखे हैं। अगर सिर्फ आपके लिए सिर्फ आ जाती है इसमें कि ऑटोबायोग्राफी क्या है तो माई डेज है। अगर ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट्स ऑफ एसे की बात आती है तो माई डेटलेस डायरी है। ठीक है, तो my dateless diary is a collection of autobiographical essay by R K Narayan. उसके बाद में some of her lyric work is likely I think to survive among the lasting thing in English literature, these lines and sad for Sarojini Naidu by. ये लाइन किसने बोली थी सरोजनी नायडू के लिए कि some of her lyric lyrical work is likely I think to survive among the lasting thing in English literature. तो ये उनके बारे में बोला था अरविंदो ने, जिन्होंने सावित्री लिखा था। Which of the following does not belong to R K Narayan. R K Narayan से रिलेट क्या नहीं करता? माई डेज इनका है, माई डेटलेस डायरी इनका है, नेक्स्ट संडे इनका है, पुंडलिक है ये इनका वर्क नहीं है, ये है चट्टोपाध्याय जी का work. Nalini is a work by, Nalini किसका वर्क लग रहा है आपको? नलिनी वर्क है वो किसका वर्क है? तो ये एक कॉमेडी प्ले है और ये किसका वर्क है? ये निजिम इजकियल जी का है। नलिनी वर्ड देख करके ऐसे लग रहा है कोई शॉर्ट स्टोरी कुछ इस टाइप का है, लेकिन ये कॉमेडी प्ले है और कॉमेडी प्ले है ये निजिम इजकियल जी का है। Waiting for Mahatma, waiting for Mahatma है वो किसका वर्क है? नारायण जी, मुल्कराज आनंद, राजा राव और शंकर राम। तो ये आर के नारायण जी का वर्क है।
वेटिंग फॉर महात्मा, तो इसमें भी आप याद रखेंगे आर के नारायण जी को। The Sword and the Sickles belong to, Swords and the Sickle ये किसका है? ये ट्रायोलॉजी है, विलेज, स्वॉर्ड्स एंड सिकल और एक और है वो हमारा इसके अंदर अक्रॉस ब्लैक वाटर वाला। तो ये तीन वर्क हैं ये ट्रायोलॉजी के अंदर और ये मुल्क राज आनंद की ट्रायोलॉजी है। The Sword and Sickle is third in trilogy, other two are Village and Across the Black Water. The trilogy traces the career of Lal Singh. Lal Singh से रिलेटेड कई बार इसका कैरेक्टर का नाम पूछ लेते हैं कि इनकी जो ट्रायोलॉजी है वो कौन से कैरेक्टर के बारे में बताती है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये लाल सिंह। और ये पंजाबी एक किसान थे, youth through various experience in India and abroad, तो इनका दोनों जगह का एक्सपीरियंस है। Anand announce the title of novel as All Men Are Brother based on slogan of George Orwell's Animal Farm, in which one of character says all men are enemies, all men animals are comrades, but on the suggestion of George Orwell he named it the Sword and the Sickle. It is adapted from a stanza by William Blake's poem from a notebook. कई बार ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किसकी जो पोइम है उससे ये मतलब अडॉप्ट किया गया है, अडेप्ट किया गया है, तो विलियम ब्लैक की पोइम है नोटबुक 1773, उससे ये वर्क लिया गया है, वर्क का टाइटल लिया गया है। Two Leaves and a Bud is a novel by, Two Leaves and a Bud है वो किसका वर्क है? Two Leaves and a work है वो मुल्क राज आनंद का है। Bakha is a character in, Bakha किसका कैरेक्टर है? अनटचेबल का। In Untouchable Anand employed stream of consciousness technique. The term was coined by William James in 1890 in his the Principles of Psychology work में इन्होंने, अ, विलियम जेम्स ने स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को अपनाया था। And in 1918 the novelist May Sinclair first applied it in the literary context when discussing Dorothy Richardson, और उनके नॉवल के अंदर भी इसका यूज़ हुआ है। उसके बाद में है मुन्नू है वो इमॉर्टल क्रिएचर है, अपीयर्ड इन, कौन से वर्क में आता है मुन्नू? तो ये मुन्नू आता है कुली में। Which of the work of Mulk Raj Anand indicate the influence of D H Lawrence and E M Forster? Mulk Raj Anand का ऐसा कौन सा वर्क है जिसमें ई एम फॉरेस्टर और डी एच लॉरेंस का इन्फ्लुएंस दिखाई देता है? तो वो है Two Leaves and a Bud Gangu वाला है। Which of the following is an autobiographical novel by Anand? Mulk Raj Anand का ऑटोबायोग्राफिकल जो वर्क है वो कौन सा है? सेवन समर्स, जिसमें, अ, सारी की सारी वो सिचुएशंस दिखाई जाती है। Seven Summer, Morning Face, the Confession of a Lover, Bubbles are the part of long fictional autobiography, इसमें ये सारे आ जाते हैं। तो इसको सेवन वॉल्यूम के अंदर इन्होंने पब्लिश करवाया था। मॉर्निंग फेस 1968 में लिखा गया famous autobiographical novel belong to, ये किसका है? मुल्क राज आनंद, जिसके लिए इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार भी मिला था। कब मिला था? 1971 में। Swami and Friends belong to, Swami and Friends किसने लिखा था? आर के नारायण ने। ये भी इनकी ट्रायोलॉजी का ही पार्ट है। द इंग्लिश टीचर हो गया, बैचलर ऑफ आर्ट हो गया और स्वामी एंड फ्रेंड्स हो गया। The English Teacher 1945 was written by, ये भी आर के नारायण का वर्क है।
नेक्स्ट है which of the novel of R K Narayan deals with Gandhi ji Satyagraha and his assassination in 1948। ऐसा कौन सा इनका वर्क है जो गांधी जी के सत्याग्रह और उनकी डेथ के बारे में बताता है? Swami and friends, waiting for the Mahatma, the financial expert, the guide. नाम से ही पता चल रहा है waiting for the Mahatma. Cry the peacock is the first novel of Arundhati Roy, Anita Desai, Toru Dutt, R K Narayan. तो ये अनीता देसाई का पहला ही नॉवल है, 1963 के अंदर उन्होंने लिखा था इसको। और इसमें माया और गौतम वाली कहानी जिसमें वो अपने पति को धक्का दे के नीचे गिरा देती है। The character name themselves epitomise their irreconcilability, मुझे ये नाम नहीं आ रहा है, आप इसके ऊपर मत जाइएगा प्लीज़। माया मीन्स इल्यूजन, मतलब उसके अंदर एक भ्रम की स्थिति रहती है। Gautam is the name of Buddha, और गौतम को आप बुद्धा मान सकते हैं, who was the able to rend the veil of Maya. उसके बाद में voice of the city belongs to, voice of the city है, ये भी अनीता जी का ही वर्क है। Dark room is a novel by, dark, dark room है वो किसका वर्क है? आर के नारायण का। An astrologer day 1964 is a short story collection by, ये भी आर के नारायण का शॉर्ट स्टोरी वर्क है, एन एस्ट्रोलॉजर डे। उसके बाद में है the bus और लो, लो टेम्पल एंड चैतन्य, ये तो मेरे हिसाब से चैतन्य का नाम आता है, द बस का नाम आता है, काला घोड़ा हो गया, चीरी मीरी हो गया, द्रोण हो गया, ये सारे के सारे अरुण कोल्हटकर जी के वर्क है और भीजगी वही के अंदर शायद आया था ये। मालगुडी, मालगुडी या Jeju river, Malgudi days by R K Narayan is collection of short story, collection of short story है ये मालगुडी डेज वाला। Dodu and other story belongs to, ये आर के नारायण का है। A snake in the garden belongs to, ये किसका वर्क है? आर के नारायण का वर्क है। A snake in the grass या स्नेक इन द गार्डन भी आ जाता है कई बार। तो इसमें एक कोबरा के बारे में जिक्र किया गया है जो एक बंगले के अंदर घुस जाता है सनी आफ्टरनून, मतलब एक भरी दोपहरी के अंदर, गर्मी वाली दोपहरी में, तो वो कोबरा है एक बंगला के अंदर घुस जाता है, तो उस कोबरा की कहानी है ये स्नेक इन द गार्डन या एक snake in the grass. Gods demons and others by R K Narayan is, gods demons and others, ये क्या है? ये कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरीज है। उसके बाद में what is the main theme of Anand novel, Anand के नोवेल, मुल्क राज आनंद के नोवेल का मेन थीम क्या है? To expose evil of society and to sympathise with the underdog. और माउथ ऑफ अंडरडॉग तो ये अपने आप को मानते ही हैं। Political corruption in India, religious superiority, superiority of India, none of these. तो इसमें to expose evil of society की जो बुराइयां हैं उनको इन्होंने उभारने का काम किया है, लोगों के सामने लाने का काम किया है। And to sympathise with the underdog, जो लोग, अ, मतलब बहुत ज़्यादा इन चीज़ों से जूझ रहे उसके प्रति इन्होंने सहानुभूति दिखाई है। Which of the following collection of short story belong to R K Narayan, ऐसा कौन सा है? तो the child and the other story, the barbers trade union, reflection of the golden on the golden bed, the power of darkness, the Lajwanti, ये सारी की सारी इनकी कहानियां हैं। किसकी कहानियां हैं ये सारी की सारी? ये आर के नारायण की कहानियां हैं। एक बार फिर देख लो इनको। The child and other story के नाम से बहुत है इनकी, barber's tale, reflection on the golden bed, the power of darkness, the Lajwanti, और भी मिल जाएंगी ऐसे अदर स्टोरी, अदर स्टोरी कुछ ऐसे।
तो आप ये सोचना अदर स्टोरी जिसका आता है वो इन्हीं का ही है इंडियन में, तो इन छः सात में से। तो which of the following is not consisted in the village trilogy by Anand, इसमें कौन सा नहीं है? सेवन समर्स नहीं है, ये उनकी एक ऑटो बायोग्राफी है। Lottery is a short story by, lottery किसका वर्क है? ये भी मुल्क राज आनंद का एक शॉर्ट स्टोरी वर्क है lottery. Who is considered the pioneer of regional novel in Indian English literature, regional novel के लिए कौन जाना जाता है? तो ये Narayan ji, Malgudi days. Babu Balki Ram by Mulk Raj Anand is, Babu Balki Ram एक वर्क है मुल्क राज आनंद का, वो क्या है? तो वो पॉलिटिकल शॉर्ट स्टोरी है। The cobbler and the machine belong to, the cobbler and the machine है वो किसका वर्क है? मुल्क राज आनंद का वर्क है। Indian summer, a missing person, the war house in a Calcutta street are the poems by, ये किसकी पोइम है? ये कमला सॉरी ये जयंत महापात्रा की है। Indian summer, a missing person, the war house in Calcutta street, ये किनका, ये पहले फिजिक्स के प्रोफेसर थे और इन्होंने उड़िया भाषा में भी, क्योंकि ये उड़ीसा से बिलोंग करते थे तो उड़िया भाषा में भी इन्होंने लिखा है और इंग्लिश में भी लिखा है। तो अगर आपको पूछा जाए कि इंग्लिश के अलावा कौन सी भाषा इन्होंने यूज़ की है तो उड़िया। और इससे पहले ये एक फिजिक्स के लेक्चरर थे और इनको पोइट्री के अंदर 1981 के अंदर पहला ही रिलेशनशिप जो इनका पोइट्री संग्रह है, कलेक्शन है, उसके लिए पोइट्री के अंदर सबसे पहला नोबल साहित्य अकेडमी इन्होंने जीता था 1981। उसके बाद कमला दास ने जीता और एक निजिम इजकियल ने। Love and death is a poem by, ये किसका है? सरोजिनी नायडू का लव एंड डेथ, ये एक उनका सोनेट है और ये बर्ड टाइम जो उनका आया था, वॉल्यूम आया था, उसके अंदर था। फिलोसफी एंड इंटरप्राइज, इंटरप्राइज का नाम है, फिलोसफी तो ध्यान नहीं रहता लेकिन इंटरप्राइज आप याद रखना निजिम इजकियल का आएगी। Philosophy and enterprise are poem by Nijm Ezekiel. My grandmother's house, grandmother की बात आती है तो कमला दास की बात आएगी। ग्रैंड मदर्स हाउस या my mother at sixty six वाला है, तो ये दोनों की दोनों उन्हीं की है। और उनका जो फेमस वॉल्यूम था समर इन कलकत्ता, तो उसके अंदर ये आई थी। The invitation and the looking glass, ये भी इन्हीं का, ये इनविटेशन इनकी ऐसी एक पोइट्री है या पोइम है जिसके अंदर डायलॉग फॉर्म में बात की गई है। The looking glass है, ये भी इन्हीं की पोइम है, किनकी? कमला दास की। नाइट ऑफ स्कॉर्पियन किसका वर्क है? नाइट ऑफ स्कॉर्पियन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मदर मदर क्या है उसका, एक मदरहुड का उसमें दिखाया गया है, डिपिक्शन दिखाया गया है कि अपने बच्चे के लिए उसका प्यार दिखाया गया है, मतलब सेल्फलेस मदरहुड दिखाया गया है नाइट ऑफ स्कॉर्पियन वाला। तो ये निजिम इजकियल की बहुत फेमस पोइम है और बहुत अच्छी पोइम है, ये हर एग्जाम में आती है। The old play house is a work by, ये कमला दास का है, द ओल्ड प्ले हाउस। उसके बाद में which of the following is by Kamala Das, the looking glass भी उन्हीं का है। Dawn at Puri, home coming, night of scorpion. Night of scorpion अभी अभी हमने पढ़ा है, किसका वर्क है? निजिम इजकियल का है। और उसके बाद में इनका कमला दास का इनमें से कौन सा है? The looking glass है। डॉन एट पुरी की अगर बात आती है तो उड़ीसा और पुरी से रिलेटेड कौन है? जयंत महापात्रा है। होम कमिंग किसके, आर पार्था सारथी जो है इनके जयंत महापात्रा के साथ में ही थे एक, तो ये उनका है। और नाइट ऑफ स्कॉर्पियन है निजिम इजकियल का। A hot noon in Malabar ये कमला दास का वर्क है। Mahapatra is in his poem, Mahapatra ने क्या डिपिक्ट किया है?
Depict the fashion and foible of society, explore the complexity of society और explore the complexity of human relationship, क्योंकि इनका एक वर्क था रिलेशनशिप, उसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और कम्प्लेक्सिटी मैन वुमेन रिलेशनशिप ये नहीं है, तो इन्होंने explore the complexity of human relationship को दिखाया है। Lost the logic belong to, lost and logic ये महापात्रा का ही वर्क है। उसके बाद में है which of the following is not a novel by R K Narayan, Swami and friend, bachelor of English teacher, तीनों इनका across the black water Mulk Raj Anand का है। Which of the following is a novel by Anita Desai, cry the peacock, bye bye blackbird, where shall we go this summer, fire on the mountain, ये सारे के सारे इनके वर्क है। फायर ऑन द माउंटेन के लिए इनको साहित्य अकेडमी मिला था। How many novels has Kamala Das written, Kamala Das ने कितने नॉवल लिखे? दो नॉवल लिखे थे इन्होंने, एक तो लिखा, लिखा था अल्फ़ाबेट ऑफ लस्ट वाला और एक और है उसका नाम आगे आ जाएगा, मुझे याद नहीं अभी। दो नॉवल इन्होंने लिखे थे, क्योंकि वैसे इनके नॉवल का क्यों जिक्र आया है, क्योंकि ये पोइट्री ज़्यादा लिखती थी और पोइट्री के लिए ही इनको साहित्य अकेडमी इनको मिला था 1985 में। कलेक्शन, कलेक्टेड स्टोरी या कुछ ऐसे कलेक्टेड, उसके लिए कलेक्टेड पोइम्स कलेक्शन कुछ ऐसा था इनका, तो उसके लिए इनको 1985 में मिला था और इसलिए इनके नॉवल फेमस है, क्योंकि पोइट्री लिखने वाले बंदे ने नॉवेल्स भी लिखे हैं, वो फेमस तो पोइट्री के लिए है, इसलिए इनके नॉवल का जिक्र आता है। तो दो लिखे थे, अल्फ़ाबेट ऑफ लस्ट और एक और आगे आ जाएगा वो, मुझे उसका ना, हाँ, doll house, doll for the child prostitute कुछ ऐसा है। Who among the following poets was influenced by Kabir, Kabir से कौन प्रभावित था, and render some of his words into English, और उनकी कुछ चीज़ें हैं उन्होंने अपने वर्क में दिखाई है, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर थे। Which of the following is not a novel by Kamala Das, alphabet of lust ये उनका एक नॉवल है, a doll for the child prostitute ये भी उन्हीं का एक नॉवल है, डार्क होल्ड नो एरर ये इनका नहीं है, ये शशि देशपांडे का है। The young Spanish maiden is the work subtitle, Spanish maiden ये बियांका तोरू दत्त ने जो पहला नॉवल इंग्लिश में लिखा था किसी लेडी राइटर ने, ये बियांका था और ये शायद अधूरा रह गया था, इसी का ही सब टाइटल है the young Spanish maiden. Two renowned English critics were Sarojini Naidu political mentors who were they, कौन लोग थे जिनको, जैसे उनका एक पहला आया था गोल्डन थ्रेशोल्ड, तो उसमें जो आर्थर है सीमन, आर्थर सीमन, उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया था। उसके बाद उनका आया था जैसे बर्ड टाइम आया था और एक ब्रोकन विंग वाला आया था, तो एडमंड गोस ने उनको इंट्रोड्यूस करवाया, तो इन दो लोगों से इनका नाता रहा है। उसके बाद है Nazim Ezekiel was the first Indian poet to express a modern Indian sensibility in modern idiom, who said these words. ये वर्ड्स किसने बोले हैं? एन के दारूवाला, जो एक आई ए एस ऑफिसर थे एन के दारूवाला, ये भी इन्होंने भी लिटरेचर लिखा। कई बार एक क्वेश्चन आता है दारूवाला के लिए, मैं बता देती हूँ, मुझे याद आ गया कि ऐसा कौन सा इंडियन राइटर है जो पुलिस अधिकारी भी था, तो ये एन के दारूवाला थे। Leela's friend belongs to, Leela's friend एक नाम है वर्क का, ये किससे बिलोंग करता है? ये आर के नारायण का है।
Le Journal des Madames l'Arve is a French novel, ये फ्रेंच नॉवल है, ये भी तोरू दत्त का है। किसका है? तोरू दत्त का है। उसके बाद में पलंकिन बीरर्स बिलोंग टू, ये सरोजनी नायडू का है। पलंकिन बीरर है, ये किसका है? सरोजनी नायडू का। Lightly O lightly we bear her along, she always like a flower in the mind of her song, these line are from, ये कहाँ से ली गई है ये लाइनें? तो इसी वर्क से ली गई है, प्लैंकिन बीरर से। To a Buddha seated on a lotus, ये भी सरोजनी नायडू का वर्क है। ये वही लोटस पोइम है जिसका पूरा नाम to a Buddha seated on a lotus, ये गांधी जी को डेडिकेट की गई है सरोजनी नायडू के द्वारा। How many novels has Kamala Das written, ये तो हो गया हमारा, ये दोबारा आ गया शायद ये वाला पेज। उसके बाद नेक्स्ट है with futile hands are seen to gain our inaccessible desire, dinner summits to attain with faith that sinks and feet that the these line are from, ये कौन से वर्क से है? तो ये इसी वर्क से है, Buddha seated on a lotus से है। ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। स्नेक चार्मर, ये इंपॉर्टेंट वर्क है, ये किसका है? स्नेक चार्मर, ये सरोजिनी नायडू का है। Which collection of poems by Kolhatkar about the dark under side of Mumbai, Mumbai की डार्क जो अंडर साइड को दिखाता है, ऐसा कौन सा वर्क है अरुण कोलटकर का? काला घोड़ा जो पोइम है वही है। बेबी कोचम्मा, ये गॉड ऑफ स्मॉल थिंग के अंदर है। बेबी कोचम्मा एक फीमेल कैरेक्टर है अरुंधति रॉय का, जो डेब्यू नोवेल 1997 में आया था और इसके लिए उनको बुकर प्राइज मिला था। Custody is a novel by Manju Kapur, Custody Manju Kapur का नोवेल है और इन कस्टडी अनीता देसाई का नोवेल है। इन कस्टडी अनीता देसाई और कस्टडी मंजू कपूर का है। और मंजू कपूर के जो दो नोवेल है, एक कस्टडी है और एक इमिग्रेंट है, तो दोनों के ऊपर क्या बना हुआ है? टीवी सीरियल बना हुआ है। तो कस्टडी के ऊपर बना हुआ है ये है मोहब्बतें, और इमिग्रेंट के ऊपर बना हुआ है परदेश में है मेरा दिल, और एकता कपूर है, उन्होंने इसको डायरेक्ट करने का काम किया है। उसके बाद में है when was novelist Manju Kapur born, Manju Kapur है वो कब जन्मी थी? तो 1948 में। Difficult daughter is a novel by, तो डिफिकल्ट डॉटर है ये मंजू कपूर का पहला ही डेब्यू नॉवल है जिसके लिए इनको कॉमनवेल्थ पोइट्री प्राइज मिला था। Who is the protagonist of Manju Kapur novel difficult daughter, difficult daughter की मेन जो प्रोटागनिस्ट है वो कौन है? तो वो वीरमती है। वीरमती नाम की एक लेडी है, वो इसकी मेन प्रोटागनिस्ट है। Home is a novel, home novel है तो वो होम कमिंग है वो तो अलग चीज़ है, और ये होम नॉवल है तो होम नॉवल मंजू कपूर का है। इसकी भी एक हेड जो वो लड़की होती है वो निशा होती है। When the Manju Kapur novel Home published, published कब हुआ था ये वर्क? 2006 में। Who is the protagonist in Manju Kapur novel Home, इसकी मंजू कपूर की प्रोटोगनिस्ट होम की कौन है प्रोटागोनिस्ट? ये है Nisha. In which year Kapoor's novel a married woman, एक मैरिड वोमेन के नाम से भी इनका एक वर्क है, नॉवल है, वो कब पब्लिश हुआ था? वो 2002 में है। पहले डिफिकल्ट डॉटर आया, उसके बाद ये आया मैरिड वोमेन वाला 2002 में, और ये होम वाला आया 2006 में। तो who is the protagonist of Manju Kapur, sorry ये भाग लिया, थोड़ा सा नीचे भाग गया है ये, एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
In which year Manju Kapur's novel A Married Woman publish? 2002 में। Who is a protagonist on Manju Kapur के नॉवल जो मैरिड वुमेन की प्रोटागोनिस्ट कौन है? आस्था। घर में है आस्था ना मैरिज में आस्था, ऐसे आप याद रख सकते हैं इसको। मैरिड वुमेन है तो आस्था, घर में है तो निशा, घर में निशा। और अगर उसकी बात करें डिफ़िकल्ट है तो क्या है? वीरमती। तो ऐसे याद रख लेना आप, ठीक है। उसके बाद में है हमारा Who edited Shaping the World? Shaping the World woman writer on themselves, ये मंजू कपूर का है। उन्होंने एक वर्क था शेपिंग the world नाम का, तो इसको एडिट करने का काम किया था मंजू कपूर ने। Custody is a novel by Manju Kapur. Who is the protagonist in Manju Kapur novel Custody? Custody का कौन है? अगर कस्टडी वर्क की बात की जाए तो इसकी प्रोटागोनिस्ट कौन है? Shagun. The Immigrant is a novel by, ये आ गया फिर मंजू कपूर का, जिसके ऊपर धारावाहिक बना हुआ है परदेश में है मेरा दिल। तो आज के लिए इतना ही, मैंने मेन मेन मोटा मोटा आपको करवा दिया है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इनको छोड़ना मत आप, और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो इस वीडियो को, एक बार दो बार एग्जाम से पहले भी देख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको सीधे सीधे क्वेश्चन मिलेंगे सेकेंड ग्रेड में। तो तो आज के लिए इतना ही, take care, bye bye. Next video लेकर के आऊँगी लिटरेरी टर्म्स के ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे वो भी आपको।